सभी मित्रों को राम राम। मित्रों स्वागत है आपका फिर से RAJASTHAN GK के एंटीबायोटिक सीरीज में। हम लोग बात कर रहे थे आप लोगों के पुरातात्विक स्थल साथियों। चार पुरातात्विक स्थल आपके सिलेबस में होते हैं, चारों ही आपको याद करने होते हैं। नंबर एक आपके कालीबंगा साथियों, नंबर दो बैराठ, नंबर तीन गणेश्वर, नंबर चार आहड़। गणेश्वर आहड़ की बात कर चुका हूं, अब बैराठ की बात कर रहा हूं, चौथे एंटीबायोटिक साथियों कालीबंगा की बात करूंगा। तो आपके पाँच छह घंटे के मैटर को मैं बहुत शॉर्ट में दस दस मिनट में लेके आपको दे रहा हूं साथियों। देखिए मैंने पहले भी कहा, कोई भी सभ्यता विकसित हुई है साथियों, कोई भी मानव प्राचीन मा, मानव संस्कृति बसी है तो उसने ये देखा है कि भाई हमारे सुविधाजनक कहाँ है और नदियों के किनारे कहीं ना कहीं साथियों ये विकसित हुई है। बैराठ सभ्यता आप लोगों के बाणगंगा नदी है साथियों, बाणगंगा नदी के किनारे विकसित हुई है, आपको पता है। और अर्जुन ने बाण चला के उस जलधारा का उद्गम किया था, इसलिए उसको साथियों बाणगंगा अर्जुन की गंगा भी हम लोग कहते हैं। तो ये जो विराटपुर है साथियों, बैराठ कहते हैं, विराटपुर के नाम से भी रहा है। ये किसी जमाने में मत्स्य जनपद की राजधानी रही है। कौन सा? विराटपुर। महाजनपद महाजनपद से इनका संबंध रहा है साथियों, क्योंकि मत्स्य जनपद की ये राजधानी रही है। यहाँ पे हमें दो प्रकार के अवशेष मिलेंगे साथियों, एक मिलेगा हम लोगों को महाभारत कालीन और एक मिलेगा साथियों बौद्धकालीन, यानी मौर्यकालीन और बौद्धकालीन हो जाएंगे और एक महाभारतकालीन। ये इंपॉर्टेंट है, इस पे पूरी की पूरी आपकी सभ्यता निकलेगी साथियों। महाभारत कालीन में हम लोग बात करेंगे तो आपके पांडवों का साथियों अज्ञातवास बीतेगा, यहाँ पे भीमलत तालाब हमको यहाँ मिलेगा, तो बहुत सी हमको जानकारी यहाँ मिलेंगे साथियों। और अगर मौर्यकालीन बात करेंगे हम लोग साथियों तो अशोक मौर्य आ ही जाएगा, मौर्य के यहाँ शिलालेख मिलेंगे हम लोगों को, बहुत से बौद्धकालीन बौद्ध मठ मिलेंगे। तीन बातों पर ही पूरी सभ्यता में साथियों यहाँ आपको निकाल दूंगा, बस दिमाग में यही रखना है कि बौद्धकालीन दूसरी सभ्यता में तो था ही नहीं भाई। आड़ में तो मिट्टी जैसी हमको दिखाई दी है क्योंकि ग्रामीण है, हमको वहां गणेश्वर में तांबा ही तांबा दिखाई दिया था, याद होगा आप लोगों को। यहां ऐसा कुछ नहीं है, हमें यही ध्यान रखना है कि सर महाभारत कालीन, मौर्यकालीन और बौद्धकालीन, ठीक है। और यहीं से पता लगेगा कि सम्राट अशोक का बौद्ध धर्म में आस्था थी। बस इस पे पूरी सीरीज आपकी निकलेगी साथियों। स्वागत है आपका, और जो नए साथी हैं वे चैनल को subscribe करके हमारा परिवार का हिस्सा बने। देखिए मत्स्य जनपद की राजधानी साथियों हम लोग बात की, मत्स्य महाजनपद से इनका संबंध रहा है। महाभारत कालीन अवशेष हमें मिले हैं, पांडवों ने अज्ञातवास यहां बिताया था, अर्जुन ने बाण गंगा नदी का उद्गम एवं भीम ने भीमलात तालाब का निर्माण करवाया। साथियों पानी की आवश्यकता पड़ी तो भीम ने लात मारी तो वहां तालाब का निर्माण हो गया, ध्यान रखें आप लोग। जिला जयपुर है, नदी बात कर ही चुके हैं, बाण गंगा, अर्जुन गंगा। अब ये देखो रुंडित नदी का मतलब क्या है, रुंडित का मतलब है पहले ये नदी अपना जल यमुना में ले जाती थी, यमुना के माध्यम से इनका जल बंगाल की खाड़ी में जाया करता था। लेकिन साथियों अब ये नदी का जल यमुना तक नहीं पहुंचता है, भरतपुर के मैदानी इलाके में ही क्या हो जाता है, लुप्त हो जाता है। तो भरतपुर के मैदानी इलाके में ही लुप्त हो जाएगा मित्रों ये, तो ध्यान रखें आप लोग। अब ये आगे नहीं जा रही, आंतरिक जल प्रवाह नदी रूठ गई है, इसलिए इसे रुंडित नदी हम लोग कहते हैं, ठीक है। अब इतना देखो, पांच बातें सुनाई और पांच बातों में इतना क्लियर, यही तो होता है पढ़ाई साथियों, यही तो होता है रिवीजन।
उत्खनन 1936-37 में दयाराम साहनी के द्वारा, और हम बात करें साथियों उन्नीस सौ बासठ तिरसठ में नील रतन बनर्जी और कैलाश दीक्षित ने दिया साथियों, किया है यहाँ पे। अब देखिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट जो बातें हैं उनकी हम लोग बात करें साथियों, ठीक है, यहाँ तो क्लियर हुआ आपके, यहाँ तो, तो कोई दिक्कत नहीं है। अब अवशेष क्या है साथियों, अवशेष की बात करेंगे तो यहाँ पे डूंगरिया है आप लोगों के, क्या है, डूंगरिया है साथियों। और वे डूंगरिया कौन कौन सी उनकी बात करें, देखिए हम लोग, आपके महादेव डूंगरी है साथियों, गणेश डूंगरी है, भीम डूंगरी और बीजक डूंगरी। महादेव डूंगरी, गणेश डूंगरी, भीम डूंगरी, बीजक डूंगरी, ये क्या है, डूंगरी है साथियों। अब इसमें हमें ये जो बीजक डूंगरी है यहाँ पे बौद्धकालीन और मौर्यकालीन अवशेष मिले। क्या मिले? बौद्धकालीन और मौर्यकालीन अवशेष हमें बीजक की डूंगरी मिले। और मौर्यकालीन साथियों आप लोगों के और मौर्यकालीन अवशेष क्या है, देखिए यहां से पता लगेगा हम आप लोगों को। यहाँ पे मठ है साथियों, हमें मठ मिले जो कि इनकी हेनसांग ने संख्या कितनी बताई है, आठ बताई है। और एक मठ के खंडर की खुदाई में एक भांड मिला है जिसमें कपड़े से बंधी हुई छत्तीस मुद्राएं और आठ पंच मार्क ये अट्ठाईस इंडो ग्रीक आपके क्या मिले हैं आपके यहाँ पे मुद्राएं, जिनमें से आठ तो है पंचमार्क और साथियों अट्ठाईस है आपके इंडो ग्रीक मुद्रा मिली है और कपड़ा हाथ से बुना हुआ मिला है, ठीक है, ये ध्यान रखें आप लोग। यूनान से संबंध बताया क्योंकि 16 मुद्राएं साथियों आप लोगों के यूनानी राजा मिनेंडर के समय की है, इसलिए क्या है यूनानियों ने यहां शासक किया, लेकिन वास्तविकता में ऐसा जानकारी मिलती है कि नहीं, यूनान से व्यापारी आते थे और वे व्यापारी व्यापार करने के लिए आते थे तो वे अपनी मुद्रा को बदला लिया करते थे, तो वे मुद्रा यहां मिली है साथियों। और देखिए वह गोल बौद्ध मंदिर यहाँ मिले, भारत में सबसे पहले जो मंदिर मिले साथियों वे आपके यही मिले, ये भी ध्यान रखें आप लोग। एक स्वर्ण मंजूसा मिली है साथियों, कलश मिला है जो कि सवाई राम सिंह के शासनकाल में है। तो यहाँ के कहने का मतलब कि हमें साथियों मुद्राएं मिली हैं, वे ध्यान रखना है, मठ मिले हैं हमें साथियों, गोल बुद्ध मंदिर मिले, जो अपने आप में ये आस्था दिखाते हैं कि साथियों बीजक की पहाड़ी पर कि यहाँ वाकई ही बौद्ध धर्म से साथियों संबंधित रहे, बौद्धकालीन अवशेष मिले। मठ और ये जो गोल बौद्ध मंदिर है साथियों, ये अपने आप में संकेत करते हैं कि ये यहाँ बौद्धकालीन अवशेष मिले हैं। आगे हम लोग बात करें यहाँ पे तो देखिए यहाँ पे साथियों स्वर्ण मंजूसा मिली है और यहाँ पे बात करते हैं कि आपके अशोककालीन अवशेष, क्या कहा मैंने, अशोककालीन अवशेष यहां से देखेंगे तो यहाँ पे भाबरू का शिलालेख मिला जो कैप्टन बर्ट के उनको मिला उन्होंने, और देखना वर्तमान में कहाँ है, कलकत्ता में। यहाँ हम लोग बात करते हैं साथियों, हम लोग बात कर रहे थे कि बौद्ध धर्म में देखिए यहाँ पुष्टोपोदिन लिपि मिली है साथियों, उसमें हम लोग कहेंगे कि आप लोगों के बौद्ध धर्म और संघ ये तीन शब्द मिले जो कि बौद्ध धर्म की तरफ संकेत करते हैं। कहाँ करते हैं? बौद्ध धर्म की तरफ क्या करते हैं, संकेत करते हैं। तो इसका मतलब यहाँ मठ मिले साथियों, गोल बौद्ध मंदिर मिले, ये अपने आप में ये संकेत करते हैं कि इनका बौद्धकालीन अवशेष यहाँ मिले हैं।
धर्म में आस्था, सम्राट अशोक है साथियों, धर्म में आस्था और गौ हत्या पर प्रतिबंध, मगध का राजा होना बताया, ये आपके इसी ही शिलालेख में बताया गया है। गोल मंदिर के अवशेष यहाँ मिले, अशोक के अवशेष यहाँ मिले, तो ये इसका मतलब यहाँ पे साथियों आपके बौद्धकालीन और मौर्यकालीन अवशेष मिले। बौद्ध विहार यहाँ आपके पहली बार मंदिर मिले। चीनी यात्री हेनसांग ने कितने आठ बौद्ध मठ बताए और अशोककालीन ब्राह्मी लिपि की अक्षरयुक्त ईंटें भी यहाँ मिली है साथियों। और ये स्तूप है आप लोगों के, बुद्ध की प्रतिमा यहाँ मिली है जो कि मथुरा शैली में स्तूप है आपके हीनयान संप्रदाय संबंधित है। कहने का मतलब ये सब जो अवशेष है ना साथियों, ये आपकी बौद्धकालीन अवशेष है, ये आप लोगों को ध्यान रखना है मोटा मोटा, ठीक है। हम बात कर रहे हैं अब साथियों आप लोगों के भीम डूंगरी। ये जो भीम डूंगरी है, यहाँ आपके प्राचीन युग की चित्रशाला भी कहते हैं क्योंकि शैल चित्र मिले। और भीम डूंगरी पे साथियों एक तो हमारा वे जो शिलालेख मिला है जो कैप्टन बर्ट को मिला है, यहाँ कालहार्ल को मिला है साथियों, दूसरा है जो अठारह सौ इकहत्तर बहत्तर में मिला है भीम डूंगरी पर, ये ध्यान रखें। वहां आप लोगों के भाबरू शिलालेख कैप्टन बर्ट और यहाँ साथियों कार्लाइल को मिला है, दो शिलालेख मिले हैं अशोक के। अब महाभारत के जो अवशेष मिले उनमें देखते हैं साथियों क्या क्या मिलते हैं आपके। देखो यहाँ पांडुओं का अज्ञातवास रहा है, ये देखिए आप लोग। राजा विराट की पुत्री उत्तरा का विवाह हुआ है साथियों आपके अर्जुन के पुत्र अभिमन्यु से। ये हमें भीम ने द्रौपदी की प्यास बुझाने के लिए भीमलात तालाब का निर्माण करवाया। ताकतवर तो थे ही साथियों, द्रौपदी को प्यास लगी, बोला भाई लात मारी ये ला तालाब, बोला बाण चलाए भाई ये ला गंगा, अर्जुन गंगा, हमें पढ़ना पड़ रहे हैं साथियों, उन्होंने तो गंगा निकाल दी। कीचक के राजमहलों का अवशेष, विराट नरेश के साला हुआ करते थे, सेनापति हुआ करते थे और द्रौपदी को प्राप्त करना चाहते थे मित्रों, इसलिए इनका यहाँ साला सेनापति था, उसके अवशेष मिलते हैं, उनके महल मिलते हैं, उनका फिर वध किया गया। सहल शिरों में अनेक सहल चित्र मिले, प्राचीन युग की हम लोग चित्रशाला भी कहते हैं साथियों। और यहाँ क्या मिले देखिए आप लोग, ब्लैक एंड रेड काले एवं लाल सलेट रंग के मृदभांड मिले, लोहे से परिचित थे, तीर एवं साथियों यहाँ पे भाले मिले। दयाराम साहनी कहते हैं कि हूण शासक मिहिर कुल ने इसको ध्वंस किया था। तो ये आप लोगों के मोटी मोटी बात करूं साथियों बैराठ सभ्यता है। अब देखो इतना डर था आप लोगों को बैराठ में, आप आपके अंगुलियों पे आ गए। नंबर एक कि सर हमें ये बताइए सबसे पहले कि यहाँ पे जो है कौन सी नदी के किनारे, आप लोग कहेंगे सर ऐसा है कि ये नदी बाणगंगा नदी है, बाणगंगा नदी के किनारे है और महाभारत कालीन अवशेष यहाँ मिले, मत्स्य जनपद की राजधानी रही है, जिला जयपुर है। उत्खनन उन्नीस सौ छत्तीस सैंतीस दयाराम साहनी ने उन्नीस सौ बासठ तिरसठ में नीलाल बनर्जी कैलाश दीक्षित ने किया है। अवशेष मिले हैं महादेव की डोंगरी पे, गणेश डोंगरी पे, भीम डोंगरी, बीजक बीजक डोंगरी पे साथियों बौद्धकालीन मौर्यकालीन अवशेष मिले हैं, आपके भीम डोंगरी महाभारतकालीन अवशेष मिले, मठ मिले, गोल मंदिर मिले, ठीक ठीक है। ये आप लोगों के बौद्ध धर्म में अशोक की आस्था बताने वाले शब्द मिले, बुद्ध धम्म संघ, ठीक है। यहाँ पे साथियों आप लोगों के देखो पुष्टोपदन शैली में मिले, भाबरू शिलालेख मिला है, कैप्टन बर्टने को मिला है, ये ध्यान रखें आप, स्वर्ण मंजूसा मिला है साथियों, गोल बौद्ध मंदिर मिले, यूनान के यहाँ पे साथियों मुद्राएं मिली हैं आप लोगों के, ठीक है। छत्तीस मुद्रा में से आठ पंचमार्क सिक्के और अट्ठाईस इंडो ग्रीक, इनमें से सोलह मुद्राएं आपके यूनान राजा मिनेंडर के समय की है। कुछ लोग कहते हैं इन्होंने राज्य किया होगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है क्योंकि व्यापार के लिए आते थे और यहाँ पे साथियों सोने सिक्के को आके यहाँ पे बदला लिया करते थे, ठीक है, ये ध्यान रखें आप लोग।
तो बात क्लियर हुई यहाँ तक। अब बताइए कहाँ दिक्कत है आप लोगों को। अब यहाँ देख लीजिए आप लोग, ये मोटा मोटा हो गया आप लोगों के कि साहब यहाँ पे पांडु का अज्ञातवास हुआ, राजा विराट है उनकी पुत्री उत्तरा का विवाह अर्जुन के पुत्र अभिमन्यु से हुआ, भीम ने द्रौपदी की प्यास बुझाने के लिए भीमला तालाब का निर्माण करवाया, कीचक के राजमहलों के अवशेष मिले हैं, शहल उनमें शैल चित्र मिले हैं साथियों, बहुत बढ़िया आपका है। ऐसे इस तरीके से हम रिवीजन करते हैं। देखो मात्र आपको साथियों पांच से सात मिनट का समय लेगा और बैराठ आपकी कंप्लीट, हौसला बढ़ेगा ऐसी क्लासों से, सबसे बड़ी बात यह है। कालीबंगा और दे देंगे आपको, उसके बाद साथियों आपका ये कंप्लीट हो जाएगा, चार आपके सभ्यता इसलिए उसमें चारों के चारों हो जाएंगे। एग्जाम कोई भी हो साथियों, चार ये कम से कम चार में से सवाल पूछता ही पूछता है। धन्यवाद, राम राम साहब, thank you.